रक्षा सूत्र में ब्रह्मा, विष्णु, महेश और गाय का स्वर्ग कनेक्शन, जानिए नेपाल में कैसे मनाया जाता है रक्षाबंधन। रक्षाबंधन रिचुअल्स। नेपाल भी रक्षाबंधन मनाता है कि लेकिन यहाँ की अलग अलग कम्युनिटी में इसे मनाने का तरीका भी दिलचस्प है। नेपाली ब्राह्मणों में janei purnima और नेवाड़ कम्युनिटी इसे क्वाती पुन्ही के नाम से मनाती है। जानिए भारत से कितना अलग है नेपाल का रक्षाबंधन। भारत का पड़ोसी देश नेपाल भी रक्षाबंधन मनाता है कि लेकिन यहाँ की अलग अलग कम्युनिटी में इसे मनाने का तरीका भी दिलचस्प है। नेपाली ब्राह्मणों और क्षेत्रीय कम्युनिटी में इस खास दिन को janei purnima के नाम से जाना जाता है। इस दिन छह सूती धागों से जनई को नेपाली पुरुषों को पहनाया जाता है। नेपाल के इतिहास में इसका खास महत्व होता है। ये धागे पवित्रता और सुरक्षा को दर्शाते हैं। इन सभी छह धागों का अपना महत्व है। इनमें से तीन धागे ब्रह्मा, विष्णु और महेश का प्रतीक होते हैं। अन्य तीन धागे ज्ञान, पूजा और कर्म को दर्शाते हैं। मनाया जाता है janei purnima. रक्षा सूत्र सूती धागे से बना होता है। इसे पवित्र बंधन के रूप में माना जाता है। नेपाली ब्राह्मणों में इसे उनके जीवन के महत्व के तौर पर देखा जाता है। बच्चे के वयस्क होने पर इसे पहनाया जाता है। इस प्रक्रिया को व्रतबंध कहते हैं। मान्यता है कि ईश्वर धागे के रूप में उस इंसान के साथ रहते हैं, इसलिए इसे पवित्र शरीर, आत्मा और मन के लिए बांधा जाता है। कहा जाता है कि यह धागा बुरी चीजों से इंसान की सुरक्षा करता है। हर janei purnima के दिन नेपाली ब्राह्मण और क्षेत्रीय समुदाय के लोग इसे बदलकर नया जनई पहनते हैं। माना जाता है कि janei purnima पर जो भी इंसान इसे पहनता है वो धर्म का महत्व समझने लायक हो चुका है। वो ईश्वर की पूजा अर्चना को समझता है। भारत में इसी प्रक्रिया को जनेऊ या यज्ञोपवीत संस्कार के नाम से जानते हैं। इसे पहनने वाला ब्राह्मण मांस मछली नहीं खाता। इस प्रक्रिया के एक दिन पहले आंशिक उपवास रखना होता है। उस शख्स को मीट, प्याज और लहसुन से दूरी बनानी होती है। janei purnima पर बड़ी संख्या में ब्राह्मण लैंगटैंग राष्ट्रीय उद्यान में 4380 मीटर अंदर बनी लेक में स्नान करते हैं, जिसका धार्मिक महत्व है। क्वाती पुन्ही, गाय दिखाती है स्वर्ग का रास्ता। नेपाल की नेवाड़ कम्युनिटी इसे क्वाती पुन्ही के तौर पर मनाती है। जनई से इत्र इनमें हाथों पर धागा डोरा पहनने की परंपरा है। पुरुष सुबह सुबह नहाकर मंदिर पहुंचते हैं, जहां पुजारी इन्हें डोरा पहनाते हैं। अगले दिन इस धागे को खोलकर गाय को बांधा जाता है। माना जाता है कि इंसान के जीवन का अंत होने के बाद गाय ही स्वर्ग तक का रास्ता दिखाती है। इस मौके पर घरों में तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं। नेपाल में रक्षाबंधन की परंपरा। नेपाल में रक्षाबंधन को रक्षाबंधन के नाम जाना जाता है। तराई क्षेत्र के हिंदू इसे मनाते हैं। इस कम्युनिटी में रक्षाबंधन को वैसे ही मनाया जाता है जैसे भारत में मनाने की परंपरा रही है। बहनें भाइयों को रक्षा सूत्र बांधती हैं। भारत की तरह यहाँ भी बहनें पूजा थाली सजाती हैं और भाई को तिलक लगाने के बाद दाहिने हाथ में राखी बांधती हैं और फूलों की माला पहनाती हैं।